दोस्तों जैसा कि आपको मालूम है, ओला का electric scooter और simple energy का electric scooter दोनों 15 अगस्त को लॉन्च हो रहे हैं। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल आपके सामने आता है कि कौन सा electric scooter ख़रीदा जाए। दोस्तों मैं आज आपको कुछ पैरामीटर जैसे कि रेंज, पावर और प्राइस को कंपेयर करके आपके इस सवाल का आंसर देने की कोशिश करूंगा। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं चाहूँगा आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को भी दबा दें ताकि आपको सही समय पे हमारी वीडियोस मिलती रहें। दोस्तों चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और कुछ पैरामीटर्स को कंपेयर करते हैं कि कौन किसकी बैंड बजाएगा। दोस्तों हमारा पहला कंपैरिजन है दोनों में लगी मोटर की पावर और उसकी परफॉर्मेंस के बारे में। दोस्तों इससे पहले ही मैं आपको एक बात बता दूं कि दोनों ही इलेक्ट्रिक वेरिएंट बहुत ही प्रीमियम रेंज के हैं। इसमें आता है ओला का एस वन प्रो और simple energy का simple one. दोस्तों इस कंपैरिजन में मुझे ओला का टॉप वेरिएंट सेलेक्ट करना है क्योंकि वही सबसे ज़्यादा रेंज ऑफर करने वाला स्कूटर है। दोस्तों दोनों scooters belt drive mid mounted motor से पावर लेंगे। दोस्तों ओला के एस वन प्रो में B L D C motor का प्रयोग किया गया है जिसकी मैक्सिमम पावर सात किलोवाट तक हो सकती है। लेकिन सिंपली मार्क टू या simple one में आपको साढ़े नौ किलोवाट तक की पावर की मोटर देखने को मिलेगी। साथ ही ओला के टॉप वेरिएंट में टॉर्क 50 न्यूटन मीटर से ज़्यादा होगा, लेकिन simple energy वन का टॉर्क 70 न्यूटन मीटर तक होगा। यानी simple energy ज़्यादा फास्ट और ज़्यादा क्विक होगा, जो 0 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार सिर्फ 3.2 सेकंड में हासिल कर लेगा। दोस्तों अब चलिए दूसरे कंपैरिजन की तरफ चलते हैं जो colors में होगा। दोस्तों ओला का electric scooter 10 कलर में अवेलेबल होगा जिसमें मैट और ग्लॉसी फिनिश दोनों शामिल होंगे, लेकिन simple energy का सिर्फ 3 कलर ऑप्शंस में आएगा, यानी ola electric colors में डोमिनेट करेगा, वहीं simple energy कम colors में उपलब्ध होगा। आइए दोस्तों अब सबसे बड़े पैरामीटर रेंज को कंपेयर करते हैं। दोस्तों रेंज को कंपेयर करते टाइम मैक्सिमम रेंज आपको इको मोड में ही मिलेगी, यानी ध्यान रखिए जो मैं आपको बता रहा हूँ ये इको मोड की रेंज है, ना ही स्पोर्ट्स मोड की ना ही टर्बो मोड की। दोस्तों ola electric की टॉप वेरिएंट एस वन प्रो की रेंज होगी लगभग 230 किलोमीटर, वहीं इको मोड में simple one आपको 240 किलोमीटर तक की रेंज देने में सक्षम होगा। दोस्तों साथ ही आपको simple one में 4.8 किलोवाट आवर की बड़ी लिथियम आयन बैटरी मिलेगी।
दोस्तों आइए अब कंपैरिजन करते हैं इनकी प्राइस को लेकर, जो एक बहुत बड़ा फैक्टर है इंडिया में सक्सेस होने के लिए। दोस्तों ओला का टॉप मॉडल एस वन प्रो आपको लगभग एक लाख बीस हज़ार रुपये में मिलेगा। वहीं सिंपल मार्क वन आपको एक लाख दस हज़ार से एक लाख बीस हज़ार के बीच में मिलेगा। हालांकि दोनों मॉडल्स पे आपको ज़्यादा से ज़्यादा साठ हज़ार रुपये की फेम टू सब्सिडी मिल सकती है, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट देगी, लेकिन इसके साथ स्टेट सब्सिडी पे भी इनके प्राइस डिपेंड करेंगे, यानी हर स्कूटर की प्राइस हर स्टेट में अलग-अलग होगी, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट की ईवी पॉलिसी हर जगह अलग-अलग इंसेंटिव को ऑफर करती है। लेकिन दोस्तों ये बात तो तय है कि Simple One का इलेक्ट्रिक स्कूटर अगर एक लाख दस हज़ार रुपये में आया तो वो ओला के एस वन प्रो से सस्ता ही होगा। दोस्तों आइए अब इनके स्मार्ट फीचर्स को भी कंपेयर कर लेते हैं। दोस्तों दोनों इलेक्ट्रिक स्कूटर की टच स्क्रीन को एंड्रॉयड का सपोर्ट मिलेगा, साथ ही इसमें जीपीएस ट्रैकिंग और ऐप कंट्रोल दोनों का साथ होगा। साथ ही ब्लूटूथ की भी सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। साथ ही इसके मोबाइल फ़ोन पे आप बैटरी के चार्ज स्टेटस को भी देख पाएंगे, यानी कि जो बेसिक सुविधाएं हैं वो आपको दोनों स्कूटर्स में मिलने वाली हैं। इसलिए स्मार्ट फीचर्स में दोनों स्कूटर्स का कंपैरिजन करना बेकार है। अब ये आपकी पर्सनल चॉइस होगी कि किसका डैशबोर्ड और किसका यूज़र इंटरफेस आपको अच्छा लग रहा है, आप उसी को चूज़ कर सकते हैं। दोस्तों अब आइए सबसे मेन डिफरेंस की बात करते हैं, जो होगी इनकी सर्विस और अवेलेबिलिटी के लिए। दोस्तों ओला का इलेक्ट्रिक स्कूटर पूरे इंडिया में 400 सिटीज़ में लॉन्च होगा, साथ ही इसकी गुड सर्विस मिलेगी और आफ्टर सेल सपोर्ट भी आपको मिलेगा। वहीं Simple energy का Simple One सिर्फ 13 स्टेट्स में लॉन्च होगा, जिसमें यूपी, गोवा, पंजाब, राजस्थान, कर्नाटका, केरला, तेलंगाना, दिल्ली, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश जैसे स्टेट्स शामिल हैं। इसलिए अगर आप Simple One को बुक करते हैं तो आपको इन 13 स्टेट्स को ही बिलोंग करना पड़ेगा। इसलिए आपको ऑल ओवर इंडिया में इनके सर्विस सेंटर्स भी कम मिलेंगे और आफ्टर सेल सर्विस भी इन्हीं स्टेट्स में, इन्हीं पर्टिकुलर सिटीज़ में मिलेगी जहां इनका सर्विस सेंटर उपस्थित होगा। दोस्तों मैं इसीलिए कह रहा हूं कि ola electric इनको सर्विस और अवेलेबिलिटी में पछाड़ देगा। फिलहाल दोनों कंपनियां अपने टेस्ट राइड सेंटर्स को इस्टेब्लिश करेंगी, जहां जाके आप दोनों गाड़ियों का टेस्ट ड्राइव ले सकते हैं और सेलेक्ट कर सकते हैं कि आप उन्हें कौन सा इलेक्ट्रिक स्कूटर ख़रीदना है। दोस्तों आप अब 15 अगस्त का इंतज़ार करिए, जिस दिन आपको दोनों की औकात पता चल जाएगी। फिर आपको सेलेक्ट करने में भी आसानी होगी कि मुझे कौन सा इलेक्ट्रिक स्कूटर ख़रीदना है।
दोस्तों फ़िलहाल मैंने मोटे तौर पे आपको कुछ पैरामीटर्स जैसे कि पावर, रेंज, कलर और प्राइस को कंपेयर करके दिखा दिया है, जिससे आपको इन्हें सेलेक्ट करने में कोई प्रॉब्लम ना हो। दोस्तों अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर भी कर दें ताकि आपको हमेशा ये जानकारी समय से मिलती रहे। अगर आपका कोई डाउट है तो नीचे कमेंट ज़रूर कीजिएगा।